Stock Market और Financial Updates के लिए The Investment Guruji चैनल को ज़रू सब्सक्राइब कीज़े इसके ताद बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूले ताकि आपको हमेशा हमारे latest investment video मिलते रहेंगे नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सब आपका स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल में जिसका ना में The Investment Guruji तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाला है इस company का detail understand करेंगे company को देखेंगे company के products क्या है समझेंगे इस product को इसके बाद हम लोग देखेंगे management कैसी company की management का company के परती क्या feature perspective है वह हम लोग जानेंगे जो क्यां सनसरी करेंगे company के fundamental details हम लोग इसके जोने से कंपनी के profit loss और financial का पिछले कुछ सालों का हम लोग 27 करेंगे कंपनी का स्टॉक करेंगे इसके बाद करेंगे company का ILीय超ु कि इसकी कपनी का मदाविएच करेंगे इस कंपनी का technical analysis करेंगे इसका हम लोग candlestick chart का analysis करेंगे जहां पर लोग लेखेंगे कौन सी level best होगी जहां पर लोग इस टॉक में enter कर सकते हैं दोस्तो चली देखते कंपनी के पारे में कंपनी का नाम है metropolis healthcare the pathology specialist दोस्तो जैसे कि इसके नाम में लिखा है the pathology तो pathology की रिलेट जो भी services for example union test, blood test, sugar test, etc तो इस टाइप की जो test है वो यह services से यह company provide करती है दोस्तो यह company की जो सापना हुई थी 1918 में हुई तो अच्छा का सी पूरानी company healthcare and medical services sector की दोस्तो यह company की जो सापना की थी डॉक्टर सुशिल शाहा ने की थी जो की headquarter है currently company का मॉंबई में दोस्तो यह company के currently 124 clinical laboratories है और 2400 collection centers across seven countries including India तो इंडिया के साथ-साथ यह अलग-अलग different countries में जो है अपना काम काच करती है दोस्तो यह company के अगर हम लोग funding के के बात करें तो आइसे से venture जो के साथ-साथ different जो आउट अफ इंडिया की फिर में उन्होंने भी यह company में जो है अपना पैसा निभेश किया है दोस्तो अगर हम लोग इस company के management के बात करें तो दूस्तोर सुशिल शाहन यह company start की थी as a single diagnostic laboratory in Mumbai दोस्तो एकदम छोटे small scale सी यह company इन्होंने start की और उसके बाद दोस्तो इस company के भागडाव समारी थी इनकी बेटी ने जिसका नाम है अमीरा शाह दोस्तो इस particular हरस्ती के बारे में जानने से पहले हम लोग देखेंगे इनके बारे में जानना क्यों ज़रूरि है वो तो बहुत ही important है I'm not saying or I'm not denying that thing लेकिन दोस्तो company की face के बारे में जानना बहुत जरूरी है for example दोस्तो अगर हम देखे तो उदय कोटक जो की कोटक महींतरा बैंक है तो वो बहुत ही चाना माना चेहरा है बहुत ही talented जो है वो हस्ती है इसके साथ दोस्तों अगर हम लोग लोग रिटन टाटा के तरफ देखे अगर टाटा की अच्छी कमपनी में निवेश करते है या फिर दोस्तों अगर हम लोग इनफोसिस को देखते है तब मिस्टर नाराइन मूरती दिखते है तो यह जो हस्तिया है वो बहुत ही बड़ी हस्तिया है और वो management का एक बहुत ही strong part है दोस्तों दोस्तों इसलिए मैं कहना चाहता हूँ कि जब भी आप company में निवेश करेंगे और अगर लंबे समय के लिए आपको अगर निवेश करना है तो उस company की जो management को ज़रूर और ज़रूर देखिए दोस्तों अगर हम लोग इस हस्ती के माने जाने तो इन्हों ने इ अच्छी university में उनकी जो degrees ली थी as well as दोस्तों इनकी अगर बात की जाए तो she took out the father's company in 2001 she subsequently transformed the single diagnosis lab which had a revenue of about 1.5 million and 40 employees जब उन्होंने जोइन की थी तो यह position थी और अपकी position है दोस्तों उन्होंने यह company 125 diagnosis lab और 19 million revenue के यहाँ पे लेके गई है as well as इसके जो employee है currently 4500 दोस्तों यहाँ पे इस data से हम लोग जान पाएंगी कितने मतलब कैसे काम क्या होगा उन्होंने और किस सबसे इन्होंने यह company इस जो है मुकाम के लेके गई होगी दोस्तों she is not only the MD of Metropolis Healthcare but also she is currently the board member of Mariko company जो की बहुत बड़ी company FMCG sector की she is also presently independent director of Toran Pharma जो की एक pharmaceutical company है इसके साथ वो जो है वो इंडिपरेंट डिरेक्टर रे शॉपर स्टॉप की काया लिमिटेट की she is also advisor of Baylor College of Medicine तो यह काम जो है इनके जो regular ड्यूटी थे उसके साथ यह और जो है बोर्ड अब मेंबर पर है यह बहुत ही बड़ी बात है दोस्तो अभी हम लोग है company के website पर यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि Metropolis Healthcare के approval मिला है Government of India से for testing the COVID-19 test दोस्तो हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि COVID-19 का सिदा सिदा जो फायदा है यह company को मिल रहा है दोस्तो अगर हम लोग इस company के अगर stock return को देखे तो पिछले एक साल में इस company ने 49.57% का एक return return दिया है यह पिछले एक साल का graph है दोस्तो पिछले around एक साल पहले यह company जो है वो stock market में लिस्ट हुई तो इसले पहले का हमें return ratio नहीं दिख पाएगा लेकिन दोस्तो अगर हम लोग पिछले एक साल का भी अगर इसका graph देखे तो एक convincing यहाँ पर हम लोग graph इस company का देख सकते हैं दोस्तो चलिए देखते हैं इस company का shareholding pattern Indian promoter के पास है 56.90% की सेधारी उसमें जो प्लेच स्टॉक है वो है 33.83% foreign institution के पास है 16.14% की सेधारी और हम लोग domestic institution की बात करें उनके पास है 23.71% की सेधारी mutual fund ने भी इस company में निवेश किया है जो कि है 6.01% की सेधारी अगर हम लोग other DIY की बात करें तो उनके पास है 17.7% की सेधारी और other के पास है 3.25% की सेधारी दोस्तों चलिए बात करते है इस stock की details के बारे में इस company का market cap है 7,299 करोड इस company का जो current price चल रहा है वो चल रहा है 1,440 रूपीज पे इस company का 52 भी खाया है 2110 और 52 लग है 931 रूपीज दोस्तों इस company की book value चल रहे है 103 रूपीज पे इस company का stock P.E. 53.24 पे अगर हम लोग industry P.E. से compare करें तो वो है 50 industry P.E. 57.18 दोस्तों इस company का face value है 2 पे चलिए दोस्तों देखते है इस company का profit and loss statement कैसा है इस company का financial किछले कुछ सालों का दोस्तों अगर हम लोग firstly sales की बात करें तो sales था March 2014 में 388 करोड जो की अभी currently है 761 करोड दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे sales की आकड़ों पे दान दे वो consistently जो है इस company के sales जो है increasing mode में बढ़ रह financially grow हो रहा है और अभी March 2019 में इसका जो operating profit है वो है 203 करोड दोस्तों अगर हम लोग इसके interest में दे तो एक बहुत ही interesting factor है क्योंकि इस company के interest है वो बहुत ही depth free company हम लोग इसका interest को देखके कह सकते हैं दोस्तों अगर हम लोग इस company का अगर profit before tax देखे तो March 2014 में था profit before tax 95 करोड जो वो भी consistently up move में है दोस्तों finally हम लोग देखे net profit की after deduction of tax तो वो March 2014 में था 57 करोड जो की consistently up move में अच्छी कासी तरह से बढ़ रहा है और March 2019 में इस company का net profit है वो है 120 करोड चली दोस्तों देखते हैं इस company के pros और cons क्या है अगर हम लोग pros की बात करें तो company virtually debt free है बहुत ही negligible इस company प on equity बहुत ही अच्छा है अगर पिछले 3 साल का अगर हम लोग track देखे तो वह है 28.90 यह एक बहतरीन जो है return on equity यह company दे रही है दोस्तों अगर हम लोग इस company के अगर तीसरे pros पर धान दे तो company has a maintain the healthy dividend तो एक अच्छा dividend यह company payout कर रहे है इसके investor को अगर हम लोग इस company के cause देख से इस company का तीसरा कॉंस है company के promoter का जो है pledge है holding 33.83 परसेंट चलिए दोस्तों देखते है इस company के peer competitors इसका comparison देखते है यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं इसके competitor Apollo Hospital, Dr. Lal, Path Labs, Fortis Healthcare यह फिर Esther DM, Thyrocare यह बड़ी company इस company की जो है competitors है दोस्तों अगर हम लोग इस company के market cap पे रहन दे तो है 7,299 crore जो की एक अच्छी कासी market cap है लेकिन अभी भी इस company को जो है अच्छा खासा जो है opportunity है आगे बढ़ने के लिए दोस्तों इस company का जो है P चर रहा है 53.24% अगर हम लोग इसके industry P से यह P compare करे तो यह P एक little bit सस्य दाम पे अभी कामकाच कर रहा है चलिए दोस्तों करते हैं मेट्रोपोलिस हैत्किर का टेक्निकल चार्ट अनलिसस कॉंसी लिपल बोस्त होगी जहां पर हम लोग इस stock में निवेश कर सकते हैं दोस्तों यहां पर हम लोग देख सकते हैं stock list हुआ था 15 April 2019 को लेके और उसके बाद दोस्तों अच्छी कासी stock ने जो है इस अच्छी कासी मुह दिखाई थी अप मुह दिखाई थी और इसके बाद जो है यह लिस्ट हुआ था सम्वेर अराउंड दोस्तों अगर हम लोग दे अच्छी से अल्मूस मार्केट किर गया था उसके बाद यह stock ने एक लोग बनाया था 986 रुपिस का और उसके बाद अभी दोस्तों यह stock जो है ट्रेड कर रहा है 1451 रुपिस पर दोस्तों अगर हम लोग इसका मुह आवरेज के बात करें तो 200 की जो यह लाइन मुह है दोस्तों दोस्तों बहुत ज्यादा चांसे से इस सिनर्वी में यह stock थोड़ा correct हो सकता है दोस्तों अगर यह stock correct होने के बाद somewhere हमें यह stock 1180 रुपए से लेके अगर 1260 रुपए के बीच में इस range में कर यह stock मिलता है तो यह अच्छा entry point होगा अगले 2 या 3 साल में निभेश हम लोग कमा सकते हैं तो दोस्तों यह थी पूरी जानकर ही stock से related दोस्तों आपको कोई भी comment हो सुजा हो suggestion हो या आपको कोई दूसरे stock पर information चाहिए तो please comment box में mention कीजिए तो दोस्तों that's all for this video thank you for watching this video please investment to Guruji चैनल को like और subscribe पढ़ना ना बूले इसके साथ इस video को share कीजिए तो द है प्रणीज बड़े लिए से लिए से बनाशीज यहीं हुआ हुआ एुआ हुआ हुआ IP